नमस्कार, SPN9news में आपका स्वागत है। बिहार की राजनीति में जहां एनडीए के सहयोगी दल राष्ट्रीय लोजपा ने केंद्रीय मंत्री पद से इस्तीफा देने के बाद ये बात कही कि भारतीय जनता पार्टी ने उन्हें नाउम्मीद कर दिया है। भारतीय जनता पार्टी यानी कि एनडीए से उन्हें उम्मीद थी कि उन्हें कम से कम उनकी मनपसंद सीटें तो उन्हें दी जाएंगी, लेकिन Pashupati Paras को एक भी सीट एनडीए की तरफ से नहीं मिलती है, जिसके बाद केंद्रीय मंत्री पद से इस्तीफा तो दे देते हैं। लेकिन अब Pashupati Paras शांत नजर आए थे। लेकिन अब से कुछ ही वक्त पहले आपको बता दें कि Pashupati Paras के जो शब्द हैं एक बार फिर से एनडीए की तरफ नरम होते हुए दिखाई दे रहे हैं। आपको बता दें Pashupati Paras को लेकर एक बड़ी खबर सामने आ रही है कि Pashupati Paras ने Chirag Paswan के खिलाफ चुनाव लड़ने से साफ तौर पर इनकार कर दिया है। वो एनडीए के रुख का इंतजार करते हुए नजर आ रहे हैं। Chirag Paswan को लेकर उनका साफ कहना है कि वो उनके खिलाफ चुनाव नहीं लड़ेंगे। दरअसल आपको बता दें कि Chirag Paswan को पांच सीटें एनडीए की तरफ से दी गई हैं, जिसमें से जमुई, वैशाली और समस्तीपुर सीट ज्यादा अहम मानी जा रही हैं। खगड़िया सीट भी यहां पर उन्हें दी गई है। लेकिन देखा जाए तो हाजीपुर की बात करें तो हाजीपुर से चुनाव लड़ने का दावा Chirag Paswan खुद करते हुए नजर आए थे। वो ये कह रहे थे कि हाजीपुर से चुनाव वो लड़ सकते हैं। इन्हीं अटकलों के बीच में ये देखा गया था कि Pashupati Paras खुद चुनावी मैदान में उतरते हुए नजर आते, ना ही वो एनडीए के सहयोग की तरफ जाते, ना ही वो आरजेडी की तरफ जाते, बल्कि अकेले चुनावी मैदान में उतरते हुए हाजीपुर से चुनाव लड़ते। लेकिन अब ये बात सामने आ गई है कि वो यहाँ पर चुनाव नहीं लड़ेंगे Chirag Paswan के खिलाफ। खुद उन्होंने इस बात का ऐलान किया है, बल्कि वो यहाँ पर एनडीए के फैसले का इंतजार करते हुए नजर आएंगे, ताकि देखा जा सके कि क्या एनडीए फिर से विचार करता हुआ नजर आएगा, क्या Pashupati Paras को सीटें दी जाएंगी या फिर Pashupati Paras का इंतजार उनके लिए एक बड़ा झटका बनता हुआ दिखाई दे सकता है।